तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BRO GREF की, जो कि यहाँ पे BRO GREF से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था कुक, ब्लैक स्मिथ, वेल्डर, इलेक्ट्रीशियन और सुपरवाइजर के पोस्ट के लिए, उसका जो नोटिफिकेशन है ऑफिशियली यहाँ पे जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो में आप लोग बताऊंगा कैसे आप इसका ऑफलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, फॉर्म फिलअप करने के बाद कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, कैसे आपको सेंड करना होगा और इसमें जो आपको फीस पेमेंट करना है ऑनलाइन पचास रुपये का, कैसे आपको फीस को पेमेंट करना होगा। कंप्लीट जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं, तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। और एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जा कर के आप एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफिशियली यहाँ पे नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दिया गया है। तो एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के बाद कुछ ऐसा आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा और ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर दिया गया है, जो कि यहाँ पे जीरो तीन स्लैश दो हज़ार बाईस का यहाँ पे ऑफिशियली यहाँ पे फॉर्म जारी कर दिया गया है। और इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको दिया गया है नंबर वन में पोस्ट नेम आपको देने के लिए, तो जिस भी पोस्ट के लिए आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं आपको पोस्ट नेम देना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको पोस्ट नेम का सीरियल नंबर आपको देना होगा, जो कि आपको लिंक मिलेगा वीडियो को डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जा कर के आप डिटेल चेक करेंगे तो वहाँ पे आपको सीरियल नंबर भी मिल जाएगा, किस सीरियल नंबर पे किस पोस्ट के लिए वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई है। और यहाँ पे आपको सीरियल नंबर केयरफुली यहाँ पे आपको लिखना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे रिक्रूटमेंट सेंटर दिया गया है, जो कि यहाँ पे ग्रिप सेंटर पुणे में ही आपका कराया जाएगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया कैटेगरी, तो जो आपकी कैटेगरी होगी general, E W S, S C, S T, O B C, जो आपकी कैटेगरी होगी उसमें आपको यहाँ पे बॉक्स में केवल टिक करना होगा। टिक करने के बाद यहाँ पे जो आपका लेटेस्ट फोटो होगा उसे आप चिपकाएंगे और उसे आपको अटेस्टेड करना होगा, यानी आपको फोटो के ऊपर क्रॉस सिग्नेचर कर लेना होगा। और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया परसेंटेज आपको देने के लिए, जिसमें कि सबसे पहले दिया गया जो आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन होगा उसका आपको यहाँ पे परसेंटेज देना होगा। और इसके बाद यहाँ पे दिया गया है एडिशनल क्लेम के लिए यहाँ पे आपको परसेंटेज इंटर करने के लिए दिया गया है, जो कि यहाँ पे जब आप नोटिफिकेशन में आएंगे तो यहाँ पे आपको एडिशनल क्लेम के लिए नोटिफिकेशन में यहाँ पे बताया गया है। अगर आपके पास इनमें से कोई सर्टिफिकेट होगा तो आपको यहाँ पे परसेंटेज में यहाँ पे छूट दिया जाएगा, जो कि यहाँ पे दिया गया इसमें सन ऑफ सर्विंग या रिटायर ग्रेड पर्सन के होंगे तो यहाँ पे आपको पंद्रह परसेंट का छूट मिलेगा। अगर आपके पास एनसीसी का सी सर्टिफिकेट होगा तो आपको यहाँ पे दस परसेंट का छूट दिया जाएगा। एनसीसी का बी सर्टिफिकेट होगा तो यहाँ पे आपको पाँच परसेंट का छूट दिया जाएगा। अगर आप यहाँ पे स्वयं यहाँ पे सर्विस करते होंगे ग्रिप में तो यहाँ पे आपको पंद्रह परसेंट का छूट दिया जाएगा। अगर आप यहाँ पे एक्सर्विसमैन के सन होंगे तो यहाँ पे आपको तीन परसेंट का दिया जाएगा, या तो आप स्पोर्ट पर्सन होंगे डिस्ट्रिक्ट, स्टेट या यूनिवर्सिटी लेवल के तो आपको यहाँ पे पाँच परसेंट का छूट दिया जाएगा। तो यहाँ से आपको चेक करना होगा, अगर आपके पास इनमें से कोई सर्टिफिकेट होगा तो यहाँ पे आप परसेंटेज इंटर कर सकते हैं। और परसेंटेज इंटर करने के बाद यहाँ पे आपको टोटल इसमें परसेंटेज यहाँ पे आपको ऐड करने के बाद लिखना होगा। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया माइनॉरिटी कम्युनिटी के लिए, यानी यहाँ पे दिया गया है अगर आप अल्पसंख्यक से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पे आप यस टिक करेंगे। और इसके बाद जो यहाँ पे दिया गया इसमें कम्युनिटी अल्पसंख्यक का, जो कि यहाँ पे मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख, बुद्धिस्ट इनसे बिलोंग करते हैं तो यहाँ पे आपको टिक करना होगा, नहीं तो आप यहाँ पे नो पे टिक करेंगे। और इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको दिया गया ई डब्ल्यू एस के लिए, अगर आप ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हैं यस सेलेक्ट करेंगे, नहीं बिलोंग करते होंगे आपको नो सेलेक्ट कर लेना होगा। इसके बाद नीचे आपको दिया गया नेम फिलअप करने के लिए, तो एक बॉक्स में एक लेटर लिखना होगा और आपको यहाँ पे फुल नेम अपना देना होगा, जो कि आप मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट के अनुसार अपना नेम इसमें एंटर करेंगे। इसके बाद नीचे आपको फादर नेम देना होगा। फादर नेम देने के बाद इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ अपना देना होगा और इसके बाद नीचे आपको एड्रेस फिलअप करना होगा, जो कि यहाँ पे नंबर इलेवन में आपको दिया गया परमानेंट होम एड्रेस फिलअप करने के लिए, जो कि आप पिन कोड के साथ फिलअप करेंगे। तो सबसे पहले जो आपका विलेज मोहल्ला होगा उसे आप फिलअप करेंगे। इसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस का नेम, डिस्ट्रिक्ट का नेम, इसके बाद नीचे आपको स्टेट का दिया गया स्टेट नेम और इसके बाद यहाँ पे आपको दिया गया है पिन कोड फिलअप करने के लिए, तो जो आपका एरिया पिन कोड होगा उसे आप फिलअप कर लेंगे। इसके बाद नंबर ट्वेल्व में यहाँ पे आपको दिया गया है प्रेजेंट पोस्टल एड्रेस आपको देने के लिए, यानी जो आपका वर्तमान पता होगा उसे आप फिलअप कर सकते हैं। अगर आपका होम एड्रेस और वर्तमान पता दोनों यहाँ पे सेम होगा तो दोनों में यहाँ पे आप सेम एड्रेस पे फिलअप कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे फिलअप किया हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे आपको दिया गया फ़ीस का डिटेल आपको देने के लिए, जो कि यहाँ पे अगर आप ई डब्ल्यू एस, ओ बी सी या जनरल कैंडिडेट होंगे तो आपको फीस पेमेंट करना होगा और आप यहाँ पे एस बी आई से फीस को पेमेंट करेंगे। तो यहाँ पे आपको बैंक नेम में एस बी आई देना होगा। इसके बाद जो आपका ऑनलाइन पेमेंट करने के बाद रेफरेंस नंबर मिलेगा उसे आपको यहाँ पे देना होगा। इसके बाद जिस भी डेट में आप फीस पेमेंट करेंगे डेट आपको देना होगा और इसके बाद यहाँ पे आपको अमाउंट इसमें देना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको टिक करना होगा, जो कि मैं आप लोगों को परसेंटेज के बारे में बताया था उसी को यहाँ पे आपको टिक करना होगा। जो आपके पास सर्टिफिकेट होगा, जो कि यहाँ पे दिया गया son of ex serviceman, son of serving retire GREF, यहाँ पे दिया गया any brother service in GREF, N C C B certificate, N C C C certificate, C P L employee, sport person, अगर आप इनसे बिलोंग करते हैं तो उसके अनुसार आप परसेंटेज फिलअप करेंगे और यहाँ पे आपको उसके सामने यस पे टिक करना होगा। अगर आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट नहीं होगा तो यहाँ पे आप सभी में नो यहाँ पे टिक कर लेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद इसके बाद यहाँ पे आपको जो आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन होगा उसे आपको एंटर करना होगा। तो यहाँ पे आपको नेम ऑफ एग्जाम में जो भी आपका क्वालिफिकेशन होगा, मैट्रिक, इंटरमीडिएट, डिप्लोमा, आईटीआई, जो भी क्वालिफिकेशन होगा उसे फिलअप करेंगे। इसके बाद जो आपका पासिंग ईयर होगा उसे आपको फिलअप करना होगा।
इसके बाद यहाँ पे आपको बोर्ड या यूनिवर्सिटी नेम देना होगा। इसके बाद आपको मेन जो सब्जेक्ट होगा उसे आपको देना होगा। इसके बाद जो आपका ऑब्टेन मार्क होगा यानी जो प्राप्तांक होगा उसे आप देंगे। इसके बाद आपको आउट ऑफ मार्क में जो आपका पूर्णांक होगा उसे आपको देना होगा और यहाँ पे आपको अपना परसेंटेज में फिलअप कर लेना होगा। जो भी क्वालिफिकेशन होगा उसे आप फिलअप करेंगे। इसके बाद टेक्निकल क्वालिफिकेशन दिया गया है जिसमें कि आपको आईटीआई या डिप्लोमा का टेल फिलअप करना होगा। और इसके बाद यहाँ पे दिया गया ड्राइविंग लाइसेंस का टेल देने के लिए तो यहाँ पे आप दे सकते हैं अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होगा तो। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया कोई एक्सपीरियंस अगर आपके पास होगा तो उसका टेल यहाँ पे नीचे आप दे सकते हैं। या तो आप बीआरओ के लेबर होंगे, सीपीएल एम्प्लॉय होंगे तो यहाँ पे उसका टेल नीचे आप दे सकते हैं। नहीं होगा आप दोनों को यहाँ ब्लैंक छोड़ सकते हैं। इसके बाद नंबर ट्वेंटी में यहाँ पे डिक्लेरेशन दिया गया है जिसमें कि यहाँ पे आपको प्लेस देना होगा जिस प्लेस से फॉर्म फिलअप करते हैं। इसके बाद आपको डेट देना होगा जिस भी डेट पे फॉर्म फिलअप करते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड का थंब इंप्रेशन देना होगा और यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर इसमें कर देना होगा। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे पेज में एडमिट कार्ड दिया गया है जिसमें कि यहाँ पे आपको फिर से जो आपका फोटो होगा उसे आपको चिपकाना होगा और इसके बाद नीचे आपको डिटेल को फिलअप करना होगा जिसमें कि यहाँ पे अपना नेम फिलअप करेंगे। इसके बाद आपको फादर नेम और इसके बाद जो आपका हाउस नंबर होगा उसे आप इंटर कर लेंगे और इसके बाद नीचे आपको विलेज का नेम, पोस्ट ऑफिस का नेम, तहसील का नेम, डिस्ट्रिक्ट का नेम और जो आपका स्टेट होगा स्टेट नेम और जो आपका एरिया पिन कोड होगा उसे आपको फिलअप कर लेना होगा। फिलअप करने के बाद इसके बाद यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना होगा और यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड का थंब इंप्रेशन लगाना होगा, जो कि यहाँ पे आपको बताया गया है at the time of submission of application form, यानी यहाँ पे दिया गया जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे उसी समय यहाँ पे सिग्नेचर और थंब लगाना होगा। इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको कोई भी सिग्नेचर या थंब नहीं लगाना होगा, जो कि यहाँ पे अलग अलग टाइम के लिए दिया गया है, जो कि यहाँ पे रिटन टेस्ट के लिए, इसके बाद यहाँ पे फिजिकल टेस्ट के लिए दिया गया है, इसके बाद नीचे यहाँ पे प्रैक्टिकल टेस्ट के लिए, तो यहाँ पे अलग अलग प्रोसेस के लिए अलग अलग यहाँ पे आपको सिग्नेचर और थंब यहाँ पे लगाना होगा। तो आपको जानकारी हो गई होगी कैसे यहाँ पे आपको फॉर्म को फिलअप करना होगा। और इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं कौन कौन से आपको इसमें डॉक्यूमेंट लगाना होगा। तो जो भी आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा उसके लिए मैंने यहाँ पे डॉक्यूमेंट का लिस्ट बनाया हुआ है और इसका जो पीडीएफ है आप लोगों को टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, वहाँ से जा करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको बर्थ सर्टिफिकेट लगाना होगा, यानी जो आपका जन्म प्रमाण पत्र होगा उसे आप लगाएंगे और उसका आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट लगाना होगा, नहीं होगा तो उसके स्थान पे आप टेंथ का सर्टिफिकेट लगा सकते हैं। इसके बाद जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगा, यानी जो आपका मैट्रिकुलेशन, इंटरमीडिएट, डिप्लोमा, आईटीआई जो भी क्वालिफिकेशन होगा सभी का आपको यहाँ पे मार्कशीट और सर्टिफिकेट लगाना होगा। इसके बाद आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट लगाना होगा। अगर आप एससी, एसटी या ओबीसी कैंडिडेट हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट लगाएंगे। और इसमें यहाँ पे दिया गया जो ओबीसी कैंडिडेट होंगे और फॉर्म फिलअप करते हैं तो उनका जो कास्ट सर्टिफिकेट होगा जो Application Form का लास्ट डेट दिया गया उससे वन ईयर ओल्ड हो सकता है, उससे अधिक ओल्ड आपको नहीं लगाना होगा, जो कि यहाँ पे केवल ओबीसी के लिए बताया गया है। अगर आप एससी एसटी कैंडिडेट हैं तो आप ओल्ड लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट होंगे तो आपको ओल्ड नहीं लगाना होगा। वन ईयर के अंदर ही आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है बना होना चाहिए। इसके बाद आपको अपना डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी जो आपका निवास प्रमाण पत्र है उसे आपको लगाना होगा। अगर आप एक्सपीरियंस दिखाते हैं तो उसका भी आपको सर्टिफिकेट लगाना होगा। अगर आप इसमें ओबीसी, जनरल या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट होंगे तो जो आपका फीस का रिसिप्ट होगा उसे भी आप लगाएंगे, जो कि आप ऑनलाइन पेमेंट करेंगे। इसके बाद आप फी का रिसिप्ट आपको मिलेगा। आगे मैं आप लोग बताऊंगा भी कैसे आपको फीस पेमेंट करना होगा। अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो उसका भी सर्टिफिकेट लगाएंगे, या तो आप डिस्चार्ज कैंडिडेट हैं यानी आप ईएसएम कैंडिडेट हैं तो जो आपका डिस्चार्ज सर्टिफिकेट है उसे आपको लगाना होगा। और जो भी आप इसमें डॉक्यूमेंट लगाएंगे सभी आपको सेल्फ अटेस्टेड लगाना होगा, या तो आपको गजटेड ऑफिसर से अटेस्टेड करके ही आपको Application Form के साथ सेंड करना होगा। और यहाँ पे नीचे सेंटर का एड्रेस है, इस एड्रेस पे आपको सेंड करना होगा। और जो आपको सेंड करना होगा केवल आप इसमें रजिस्टर्ड पोस्ट करेंगे। और इसमें जो लास्ट डेट है फॉर्म को फिलअप करके सेंड करने के लिए आप इसमें छब्बीस सितंबर दो हज़ार बाईस तक फॉर्म को फिलअप करके सेंड कर सकते हैं। और इसके बाद बात करते हैं कैसे आपको यहाँ पे फीस को पेमेंट करना होगा। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन में लिंक दिया गया है फीस को पेमेंट करने के लिए, तो इसे यहाँ पे ओपन करेंगे। आपको फीस पेमेंट करने के लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जा करके भी आप फीस को पेमेंट कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे लिंक ओपन करेंगे, इसके बाद यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन है, इसे आपको टिक करना होगा और इसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करेंगे और आप यहाँ पे मोबाइल फ़ोन से भी फीस को पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको दिया गया पेमेंट कैटेगरी, उसे आपको सिलेक्ट करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना डिटेल्स में फिलअप करना होगा, जिसमें कि आपको अपना फुल नेम यहाँ पे इंटर करना होगा। इसके बाद नीचे आपको फादर का नेम देना होगा। फादर नेम देने के बाद इसके बाद आपको नेशनलिटी देना होगा। इसके बाद जो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा उसे आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद जो आपका मोबाइल नंबर होगा उसे आप इंटर करेंगे। इसके बाद नीचे आपको अपना एड्रेस यहाँ पे इंटर करना होगा। इसके नीचे आपको स्टेट का नेम इंटर करना होगा, जो कि आप एड्रेस फुल इंटर करेंगे। इसके बाद स्टेट नेम और इसके बाद जो आपका एरिया पिन कोड होगा उसे आप इंटर करेंगे। इसके बाद जो आपका आधार कार्ड नंबर होगा उसे आपको इंटर करना होगा। इसके बाद नीचे आपको दिया गया एडवर्टाइजमेंट नंबर, तो एडवर्टाइजमेंट नंबर में जीरो तीन स्लैश दो हज़ार बाईस आपको देना होगा। इसके बाद आपको ट्रेड नेम देना होगा, जिस भी ट्रेड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं ट्रेड नेम देना होगा। इसके बाद आपको अमाउंट देना होगा, यानी आप पचास लिखेंगे। इसके बाद नीचे आपको फिर से नेम, डेट ऑफ बर्थ, जो आपका मोबाइल नंबर होगा उसे आप इंटर करेंगे। और इसके बाद यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया गया उसे आपको इंटर करके इसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना होगा। और जैसे ही नेक्स्ट करेंगे इसके बाद यहाँ पे डिटेल को आपको दिया जाएगा चेक करने के लिए, जो भी आप डिटेल फिलअप किए होंगे सभी आप चेक करेंगे।
और इसके बाद आपको कंफर्म पे क्लिक करना होगा। और कंफर्म करने के बाद इसके बाद यहाँ पे आ जाएगा पेमेंट करने के लिए, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं इंटरनेट बैंकिंग, इसके बाद कार्ड से पेमेंट करने के लिए और इसके बाद अदर पेमेंट मोड यहाँ पे दिया गया है, जिसमें कि यहाँ पे यूपीआई का भी ऑप्शन दिया गया है। अगर आप यूपीआई यूज करते हैं तो यहाँ पे आप यूपीआई सेलेक्ट करके फ़ीस को पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप यूपीआई यूज नहीं करते हैं तो यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। डेबिट कार्ड से भी आपको फ़ीस को पेमेंट कर लेना होगा। या तो आप इंटरनेट बैंकिंग यूज करते हैं तो यहाँ पे आप इंटरनेट बैंकिंग से भी फीस को पेमेंट कर सकते हैं। तो जैसे आप फीस पेमेंट करना चाहते हैं उसके नीचे आपको क्लिक here पे क्लिक करना होगा। जैसे क्लिक करेंगे आपका फीस पेमेंट करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे डिटेल को फिलअप करके इसके बाद आपको फीस को पेमेंट कर लेना होगा। और फीस पेमेंट करने के बाद कुछ ऐसा आपको रिसिप्ट मिलेगा, जिसमें कि यहाँ पे ऊपर आपको रेफरेंस नंबर दिया जाएगा। तो यही रेफरेंस नंबर आपको एप्लीकेशन फॉर्म में लिखना होगा और जिस भी डेट में पेमेंट करेंगे वही डेट आपको एप्लीकेशन फॉर्म पे ऊपर लिखना होगा। तो ऐसे आपको आसानी से फीस को पेमेंट कर लेना होगा। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी फीस पेमेंट किया हुआ है, इसलिए मैंने यहाँ पे फीस पेमेंट नहीं किया है। मैंने आपको केवल जानकारी दिया है कैसे यहाँ पे आपको फीस को पेमेंट करना होगा। तो फीस पेमेंट करने के बाद इसके बाद आपको रिसिप्ट को प्रिंट आउट करवा लेना होगा। किसी भी साइबर कैफे में जा करके वहाँ से प्रिंट आउट करके इसके बाद आप एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच कर देंगे। और अटैच करने के बाद इसके बाद आपको सेंड करना होगा। तो सेंड करने के लिए आपको एक इन्वलप लेना होगा और इन्वलप के ऊपर आपको लिखना होगा application for the post आप। इसके बाद आपको पोस्ट नेम देना होगा जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं। इसके बाद आपको कैटेगरी लिखना होगा और जो आपकी कैटेगरी होगी कैटेगरी आपको देना होगा और इसके बाद लिखना होगा weightage percentage in essential qualification और इसके बाद जो भी आपका टोटल परसेंटेज होगा उसे आपको यहाँ पे लिखना होगा। अगर आपका कोई एडिशनल क्लेम होगा तो उसे भी आप ऐड करके यहाँ पे लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप टू लिखेंगे और इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको सेंटर का फुल एड्रेस लिखना होगा, जो कि आपको डॉक्यूमेंट लिस्ट मिल जाएगा, वहाँ से आपको लेना होगा। इसके बाद यहाँ पे फ्रॉम लिखेंगे और इसके बाद नीचे आपको अपना एड्रेस लिखना होगा और इसके बाद आपको रजिस्टर्ड पोस्ट से फॉर्म को फिलअप करके सेंड कर देना होगा। आई होप आपको कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी कैसे यहाँ पे आपको फॉर्म फिलअप करना है, कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना है, फीस को कैसे पेमेंट करना है, इनवलप के ऊपर आपको एड्रेस को कैसे लिखना है, कंप्लीट जानकारी आपको मिल गई है। अगर आपका फिर भी कोई डाउट हो तो आप comment कर सकते हैं, वहाँ पे आपको जानकारी दे दूंगा, या तो आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं, उसका लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अभी तक आप इस वीडियो को लाइक करें तो लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए और भी आपके फ्रेंड्स होंगे उन्हें भी जानकारी हो जाए कैसे यहाँ पे BRO GREF का ऑफलाइन फॉर्म फिलअप करना होगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।